Hey guys, welcome back to English Connection. Guys, मैं आपको english बोलना सिखा दूंगी, लेकिन आप एक वादा करो, आप एक वादा करो कि आप वीडियो में एंड तक बने रहोगे। मैंने कहा आप एक वादा करो, तो वादा करो बोलने के लिए आप english में कैसे बोलेंगे? अगर टेक्निकली हम आते हैं, ये समझते हैं कि कैसे english के सेंटेंसेस बनते हैं, तो हम वर्ब को पहले ले आते हैं, स्पेशली ऐसे सेंटेंसेस में जिन्हें हम इम्पेरेटिव सेंटेंसेस कहते हैं। तो अगर करो की english लें तो डू हो जाएगा, ठीक है। वादा की english लें तो प्रॉमिस हो जाएगा। तो क्या हुआ? Do promise. क्या ये सेंटेंस सही है? जी नहीं, ये सेंटेंस बिल्कुल गलत है। इसमें दो गलतियां हैं, एक तो ये वर्ब इसमें गलत है, दूसरा यहाँ पर ए आना चाहिए। सो do a promise बोले तो भी गलत है, तो अ प्रॉमिस तो होगा ही होगा, वर्ब क्या होगा वो समझेंगे, लेकिन उससे पहले आप ये बताइए, अगर मैं बोलती हूँ फ़ोन करो, क्या बोलती हूँ? फ़ोन करो, तो इसकी english क्या होगी? अगेन अगर मैं करो की english दे दूँ डू, फिर do a phone call, क्या ये सही है? ये भी गलत है और यहाँ भी ये वर्ब गलत है। तो आप देख क्या रहे हैं कि करो बोलना है हमें, बट उसके लिए अगर हम do use कर लें तो गलत हो जा रहा है। मतलब अगर आप वर्ड फॉर वर्ड ट्रांसलेट करने की कोशिश करते हैं तो आपके सेंटेंसेस गलत हो जाएंगे। इसी तरीके से अगर आपको बोलना है जोखिम उठाओ, क्या बोलना है? जोखिम उठाओ, तो इसकी english क्या होगी? उठाने के लिए हम या तो लिफ्ट बोलते हैं या तो पिक अप बोलते हैं, ठीक है। तो अगर हम लिफ्ट और फिर जोखिम की english यूज़ करें, मान लीजिए लिफ्ट और रिस्क, तो क्या सही है? बिल्कुल गलत है। तो सही क्या है आपको पता है? अगर आपको वादा करो बोलना है तो डू की जगह आपको यूज़ करना है मेक। क्या यूज़ करना है? मेक। तो ये होगा मेक अ प्रॉमिस। उसी तरीके से फ़ोन करो के लिए भी हम यूज़ करेंगे मेक, तो क्या हो गया? मेक अ फ़ोन कॉल। और जोखिम उठाओ के लिए हम यूज़ करेंगे टेक, टेक अ रिस्क। क्या? टेक अ रिस्क। तो यहाँ उठाओ था और हमने टेक यूज़ किया। समझने की कोशिश कीजिए, जब आप अलग-अलग वर्ड सीखते हैं तो मुश्किल होती है, लेकिन आज मैं आपको दे रही हूँ 50 collocations। ये जो collocations हैं ये आपको बताते हैं कि आपको english कैसे बोलना है, आपको वर्ड फॉर वर्ड ट्रांसलेट नहीं करना। सो टेक अ रिस्क एक कॉलोकेशन है, मेक अ फ़ोन कॉल एक कॉलोकेशन है, उसी तरीके से मेक अ प्रॉमिस भी एक कॉलोकेशन है। कॉलोकेशन वो होते हैं, वो वर्ड्स होते हैं जो साथ-साथ जाते हैं, तो इससे गलतियां नहीं होंगी और आप कॉन्फिडेंस के साथ english बोल पाएंगे। अगर आप वीडियो में एंड तक बने रहते हैं तो आज आप बहुत कुछ सीखेंगे। जल्दी से करते हैं शुरुआत। My name is Kanchan, you are watching me on English Connection. Let's begin.
तो आपने वादा तो किया ही है कि आप एंड तक बने रहेंगे, तो सबसे पहले हम प्रॉमिस के ही कोलोकेशन को डिटेल में समझते हैं एग्जाम्पल्स के साथ। सो मेक अ प्रॉमिस बोलेंगे, आपने समझ लिया वादा करना बोलने के लिए। एग्जाम्पल क्या है? I make a promise to be there on time. मैं वहाँ समय पर होने का वादा करता हूँ, तो मैं वादा करता हूँ, I make a promise. ठीक है, कुछ करने का तो टू के साथ उसको जोड़ देंगे। अगला है हमारे पास छाप छोड़ना, और इसके लिए हम क्या यूज़ करेंगे? Make an impression. तो देखिए छोड़ना है बट हम क्या यूज़ कर रहे हैं? मेक। ये कमाल है collocations का। अगर आप कोलोकेशन सीखते हैं तो english बोलना आसान हो जाएगा आपके लिए। तो इसमें एग्जाम्पल क्या है? His speech made a strong impression on the audience. अब यहाँ मेड यूज़ किया है, it's but obvious, make की सेकंड फॉर्म मेड है और हम पास्ट की बात कर रहे हैं तो इस तरीके से यूज़ करेंगे, तो ये आपको ध्यान में रखना होगा। उनके भाषण ने दर्शकों पर एक मजबूत छाप छोड़ी। फिर हमारे पास मेक एन एफर्ट मतलब प्रयास करना। सो एफर्ट प्रयास हो गया करने के लिए, अगेन हम मेक का यूज़ कर रहे हैं। You need to make an effort, you need to make an effort if you want to improve your grades. अगर आप अपने अंकों में सुधार चाहते हैं तो आपको क्या करना होगा? प्रयास करना होगा। You need to make, make an effort. ठीक है, अब है हमारे पास फ़ोन कॉल जो मैंने आपको बताया है, इसके लिए भी हम मेक का यूज़ करेंगे। I need to make a phone call to confirm the reservation. ठीक है, I need to make a phone call, तो मुझे रिजर्वेशन की पुष्टि करने के लिए एक फ़ोन कॉल करना है। Guys इस वीडियो को लाइक जरूर करें। अगर आप चैनल पर नए हो अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन को प्रेस करें ताकि नोटिफिकेशन सीधे आपके फोन तक पहुंचे। बाय the way आपने मेरे इंस्टा पेज को फॉलो किया या नहीं? मेरी आईडी ये रही, जल्दी से फॉलो कर लें। अगला है अनुरोध करना, इसके लिए हम क्या यूज करेंगे? Make a request. Make a request. Can I make a request for some water please? क्या मैं पानी के लिए अनुरोध कर सकता हूँ? फिर हमारे पास फैसला लेना, ठीक है, तो इसके लिए हम क्या यूज़ कर रहे हैं? Make a decision. ध्यान रखिएगा यहाँ पर मैंने ये लिख रखा है, इसका मतलब है कि ये अमेरिकन english में हम मेक यूज़ करते हैं, इसके अलावा ब्रिटिश english में क्या यूज़ करते हैं वो आपको वीडियो में पता चलेगा। तो यहाँ भी हमने लेना के लिए क्या यूज़ किया है? मेक। एग्जाम्पल देखते हैं, she made a decision to quit her job and travel the world. उन्होंने अपनी नौकरी छोड़ने और दुनिया भर में यात्रा करने का फैसला किया। तो फैसला करने के लिए क्या यूज़ किया हमने? मेक यूज़ करना था, अब यहाँ हमने मेड यूज़ किया क्योंकि हम पास्ट की बात कर रहे हैं। फिर क्या हमारे पास तमाशा खड़ा करना, इसके लिए हम यूज़ करते हैं make a scene. Make a scene, हम खड़ा करने के लिए स्टैंड नहीं यूज़ करेंगे यहाँ पे, ठीक है। Don't make a scene in public, जनता के सामने तमाशा मत खड़ा करो, don't make a scene. फिर है मेक प्रोग्रेस, मतलब प्रगति करना, make progress. I am making progress in my language learning, मैं अपनी भाषा सीखने में प्रगति कर रहा हूँ। फिर है सौदा करना, क्या है? Make a deal. देखिए हर जगह बार बार मैं इसीलिए आपको बोल रही हूँ कि अगर आप वर्ड फॉर वर्ड ट्रांसलेट करेंगे तो हर जगह करना के लिए आप do use कर लेंगे जो कि गलत हो जाएगा। क्या है? मेक अ डील, ना कि do a deal. They made a deal to share the profits equally, उन्होंने लाभ को बराबर बराबर बांटने का सौदा किया। फिर हमारे पास सुझाव देना, क्या कर रहे हैं हम? Make a suggestion. यहाँ भी हम मेक का यूज कर रहे हैं, मेक अ सजेशन, इसे हम सजेशन पढ़ते हैं, ठीक है। वैसे तो टी आई ओ एन शन होता है, लेकिन उससे पहले एस आ जाए तो चन होता है।
Can you make a suggestion for a good restaurant, क्या आप एक अच्छे रेस्टोरेंट का सुझाव दे सकते हैं। फिर हमारे पास अंतर पैदा करना, make a difference. Your donation can make a difference in someone's life, आपका दान किसी की ज़िंदगी में एक अंतर पैदा कर सकता है। क्या यूज़ किया हमने, मेक अ डिफरेंस। फिर है योजना बनाना, मेक अ प्लान। योजना बनाना, make a plan. Let's make a plan for our weekend trip, चलो हमारी वीकेंड यात्रा के लिए एक योजना बनाते हैं। फिर हमारे पास गलती करना, बहुत ही कॉमन है गलती करना। डू अ मिस्टेक नहीं बोलेंगे, गलत हो जाएगा, क्या बोलेंगे, make a mistake. It's okay to make mistakes, गलती करना ठीक है। जैसे कहते हैं ना दाग अच्छे हैं, तो वैसे ही जब आप english सीख रहे हैं या कोई भी लैंग्वेज सीख रहे हैं तो गलतियां करने से डरे ना, आप बोलने की कोशिश करें, it's okay to make mistakes. हाँ, अगली बार वही सेम मिस्टेक दोहराए ना आप, इसका ध्यान रखिएगा बस। अगला है हमारा आरक्षण करना, इसके लिए हम बोलेंगे make a reservation. So I need to make a reservation at the restaurant, मुझे रेस्टोरेंट में एक आरक्षण करना है। नेक्स्ट है घोषणा करना, इसके लिए हम क्या यूज़ करें, मेक एन अनाउंसमेंट। ज़्यादा से ज़्यादा हम मेक के साथ सीख रहे हैं, उसकी वजह यह है कि बहुत ज़्यादा वर्ड्स ऐसे हैं जिनके साथ करना के लिए हम मेक का यूज़ करते हैं। तो देखिए एग्जाम्पल क्या है, the company made an announcement about the new product launch. Company ने नए उत्पाद लॉन्च के बारे में घोषणा की, तो अनाउंसमेंट के साथ हमेशा मेक आएगा। फिर है अपॉइंटमेंट बुक करना, इसके लिए भी हम मेक एन अपॉइंटमेंट यूज़ करते हैं। I need to make an appointment with my dentist, मुझे अपने डेंटिस्ट के साथ एक अपॉइंटमेंट बुक करनी है। फिर है पैसे कमाना, और इसके लिए भी हम यूज़ करते हैं मेक मनी। अर्न मनी भी आप यूज़ करते हैं, बट मेक मनी भी होता है। He has made a lot of money from his business, उन्होंने अपने व्यवसाय से बहुत सारे पैसे कमाए हैं। फिर है भाषण देना, तो क्या यूज़ करेंगे हम, make a speech. Make a speech. He made a speech at the conference, उन्होंने सम्मेलन में भाषण दिया। हो सकता है आपको दूसरे वर्ड्स भी दिखें जो इनके साथ जाते हैं, बट ये ध्यान रखिएगा कि ये भी इनके साथ जाता है। फिर है हमारे पास अनुमान लगाना, make an assumption. Make an assumption. You shouldn't make an assumption, you shouldn't make an assumption without all the facts. आपको सभी तथ्यों के बिना अनुमान नहीं लगाना चाहिए। अगर आप और collocation सीखना चाहते हैं तो ये रही वो वीडियो, इसे देखने के लिए आपको यहाँ आई बटन पर क्लिक करना है या फिर लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। नाउ योगदान देना, make a contribution. She made a significant contribution. देखिए she made a significant contribution to the charity, उन्होंने चैरिटी में एक महत्वपूर्ण योगदान दिया, तो उसके साथ भी मेक जाएगा। फिर है समझौता करना, make a compromise. We need to make a compromise to reach a solution, हमें एक समझौता करने की आवश्यकता है ताकि हम समाधान तक पहुंच सकें। फिर हमारे पास लाभ कमाना, मेक अ प्रॉफिट। लाभ कमाना, make a profit. The company made a huge profit this year, company ने इस साल बहुत बड़ा लाभ कमाया है। फिर है सैर करना। अब यहाँ हम आ जाते हैं टेक वाले collocations पे। सो टेक अ वॉक, हम कह रहे हैं सैर करना, अभी भी हम डू अ वॉक नहीं बोलेंगे, क्या बोलेंगे, टेक अ वॉक।
I like to take a walk after dinner, मुझे खाने के बाद सैर करना पसंद है, स्पेशली रात के भोजन की बात करें, डिनर है तो। फिर है नींद लेना, हम क्या यूज़ करते हैं? Take a nap, specially during the day. जब आप दिन में सोते हैं थोड़ी देर के लिए तो नैप यूज़ करते हैं, take a nap. I am going to take a nap before I start my work, मैं अपना काम शुरू करने से पहले नींद लेने जा रहा हूँ। फिर है के खिलाफ स्टैंड लेना, क्या बोलेंगे? Take a stand against something. We need to take a stand against bullying, हमें बुलिंग के खिलाफ स्टैंड लेना होगा। फिर हमारे पास एक कदम उठाना, क्या यूज़ करेंगे? टेक अ स्टेप। उठाना बोल रहे हैं but take a step. He took a step towards his dream of becoming a musician, उसने संगीतकार बनने के सपने की ओर एक कदम उठाया। तो टेक की सेकेंड फॉर्म टुक है, इसलिए यहाँ पे टुक यूज़ हुआ है। फिर हमारे पास शावर लेना मतलब नहाना, शावर से नहाना, सो टेक अ शावर हम यूज़ करते हैं। I always take a shower in the morning, मैं हमेशा सुबह शावर लेता हूँ या लेती हूँ। फिर है फोटो लेना है, फोटो खींचना, टेक अ फोटो, क्या यूज़ करेंगे? Take a photo. Let's take a photo together, चलो हम साथ में एक फोटो ले लेते हैं। फिर हमारे पास बैठ जाना, क्या यूज़ करेंगे? Take a seat, take a seat. Please take a seat, कृपया बैठ जाइए। फिर हमारे पास ब्रेक लेना, so take a break, let's take a break, ऐसे आप बोलते हैं, let's take a break and go for a walk, चलो ब्रेक लेते हैं और सैर पर जाते हैं। फिर है जोखिम उठाना, जो मैंने आपको बताया, टेक अ रिस्क। एग्जाम्पल देख लेते हैं, he took a risk by investing all his money in the business, उसने व्यापार में अपने सारे पैसे लगाकर जोखिम उठाया, ही टुक अ रिस्क। फिर है एक नज़र डालना, कैसे बोलते हैं? टेक अ लुक, आपको पता है हैव अ लुक भी बोलते हैं, तो ज़रूरी नहीं है कि सिर्फ और सिर्फ यही जाएगा, बहुत सारे अलग अलग ऑप्शंस होते हैं। Can you take a look at my essay and give me some feedback, क्या आप मेरे निबंध पर एक नज़र डालकर मुझे कुछ प्रतिक्रिया दे सकते हैं, फीडबैक दे सकते हैं। फिर है ध्यान रखना, क्या यूज़ करते हैं हम? टेक केयर, क्या यूज़ करते हैं? Take care, take care on your way home, घर जाते समय ध्यान रखिएगा। फिर है किसी की सलाह मानना, इसको हम कैसे बोलेंगे? Take someone's advice, take someone's advice. I decided to take my friend's advice and study abroad, मैंने अपने दोस्त की सलाह मानकर विदेश में पढ़ाई करने का फैसला किया। फिर है नोट्स बनाना, नोट्स बनाने के लिए भी हम क्या यूज़ करते हैं? Take, so take notes. I always take notes, I always take notes during class, मैं कक्षा के दौरान हमेशा नोट्स बनाता हूँ। इस वीडियो को देखने के बाद अगर आपको ज़रा सा भी ये फील होता है कि ये वीडियो दूसरों को भी काम आ सकती है तो प्लीज़ इसे शेयर ज़रूर कीजिएगा और अपना फीडबैक ज़रूर दीजिएगा कि आपको ये वीडियो कैसी लगी। अगर आपको ऐसी वीडियोज़ और चाहिए तो आप कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं दिल मांगे मोर। फिर हमारे पास सांस लेना, सांस की English breath, so take a breath, take a deep breath and relax, गहरी सांस लें और आराम करें। तो देखिए ब्रेथ के साथ ये जो डीप है ये भी कॉलोकेशन है, अगर आप डीप ब्रेथ बोलते हैं ये भी कॉलोकेशन है क्योंकि ये दो वर्ड साथ में जाते हैं। फिर है यात्रा करना, take a trip. We are planning to take a trip to Europe next year, हम अगले साल यूरोप जाने की यात्रा की योजना बना रहे हैं। फिर है टैक्सी लेना, आप टैक्सी लेते हो उसके लिए भी टेक अ टैक्सी बोलेंगे। So I have to take a taxi to the airport, मुझे हवाई अड्डे जाने के लिए टैक्सी लेनी होगी। फिर है फ़ायदा उठाना, देखिए उठाना है बट हम क्या बोलेंगे? Take advantage of something. She took advantage of the sale and bought a new dress, उसने बिक्री का फ़ायदा उठाकर एक नई ड्रेस खरीद ली। फिर हमारे पास अनुमान लगाना, क्या बोलेंगे? Take a guess, take a guess.
Can you take a guess at how many people will attend the party? क्या आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि कितने लोग पार्टी में शामिल होंगे? फिर है जिम्मेदारी लेना, क्या बोले? Take charge, take charge. She took charge of the project and made sure it was completed on time. उसने प्रोजेक्ट की जिम्मेदारी ली और सुनिश्चित किया कि यह समय पर पूरा हो जाए। नाउ द लास्ट वन, फैसला लेना। फैसला लेना आप पहले भी सीख चुके हैं, जिसमें आपने सीखा था मेक अ डिसीजन। अब हम कह रहे हैं टेक अ डिसीजन। तो अमेरिकन english में मेक का यूज़ होता है, बट ब्रिटिश english में टेक का यूज़ होता है, तो दोनों ही सही है। Example, they took a decision to move to a new city. उन्होंने एक नए शहर में जाने का फैसला किया। Guys देखिए, अगर आप इन collocations के साथ तैयारी करते हैं तो बहुत ही आसानी से आप english बोलना सीखेंगे। आई होप कि आपको ये वीडियो पसंद आई हो एंड I am sure कि आप इसे अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर ज़रूर करेंगे। मैं मिलती हूँ आपसे अगले वीडियो में, बट आप प्रैक्टिस करना बिल्कुल मत छोड़िएगा। जय हिंद।